एग्जाम्पल नंबर वन को सॉल्व करते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन में यहाँ पे देखो ये हमारे पास एक अवकल समीकरण दी गई है। तो यहाँ पे हमें क्या क्या ज्ञात करना है, यहाँ पे देखो पूर्ण पूर्वक, पूर्ण पूर्वक का मतलब है कि इसका व्यापक हल हमें ज्ञात करना है। फिर यहाँ पे देखो विचित्र हल भी हमें ज्ञात करना है। और इसके अलावा देखो यहाँ पे निरर्थक गुणनखंड, निरर्थक गुणनखंड का मतलब होता है कि इसका जो बाह्य बिंदुपथ है वो भी हमें ज्ञात करना है। तो बाह्य बिंदुपथ क्या होता है, कभी भी आपको ऐसा लिखा हुआ आ जाए ज्यामिति व्याख्या कीजिए या बाह्य निरर्थक खंडों को ज्ञात कीजिए, इसका मतलब है कि बाह्य बिंदु की बात कर रहा है, यानी कि जो भी बाह्य बिंदुपथ है उनके बारे में भी हमें यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देना है कि वो कौन कौन से है, उसको हम किस तरह से ज्ञात करेंगे, हमें सब कुछ बताना है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे पूर्ण पूर्वक, यानी कि हम इसका व्यापक हल ज्ञात करेंगे। तो हम इसका व्यापक हल ज्ञात करते हैं। तो व्यापक हल ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो इक्वेशन है यहाँ पे x का पद है एक और यहाँ पे सभी पद x के हैं। तो मैं x के पदों को एक तरफ कर लेता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने देखो x के पदों को एक तरफ कर लिया, तो मैंने क्या किया दोनों तरफ फोर एक्स का भाग दे दिया। फोर एक्स का भाग देने के बाद देखो ये हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। अब यहाँ पे देख सकते हो आप p क्या होता है, dy upon D x होता है, ये हमेशा ऐसा ही होता है। P का मतलब होता है dy upon D x. प्रश्न में आपको मिल सकता है कि p का मान क्या है, नहीं हो तो आप समझ लेना कि p का मान होता है dy upon D x, यदि इस तरह का कोई क्वेश्चन हो तो। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे p की पावर टू है, तो मैं क्या करूँगा दोनों तरफ रूट दूंगा। तो दोनों तरफ रूट लेने के बाद में ये इक्वेशन मिलेगी। अब यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे मैंने रूट लिया तो ये हट गया है यहाँ पे, और यहाँ पे देखो x से था x पे रूट लग गया है, लेकिन दोनों तरफ रूट लिया हमने तो यहाँ पे देखो प्लस माइनस भी लगेगा, तो यहाँ पे प्लस माइनस मैंने यहाँ पे लगा ली। अब ये जो डी एक्स है वो इस साइड में आ जाए तो हम इसका इंटीग्रेशन आसानी से कर सकते हैं। तो मैंने इसको दो पार्ट में ले लिया, एक तो थ्री एक्स के साथ में मैंने ले लिया और एक को यहाँ पे एक के साथ में ले लिया मैंने। तो यहाँ पे इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखो ये जो dx है वो इस साइड में आ जाएगा, तो यहाँ पे dx लग जाएगा, फिर हम इसका इंटीग्रेशन आसानी से कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे तो dy रह गया और ये जो dx था वो मैंने इस साइड में लिख दिया। तो ये जो dx था यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे dx बना, तो वो dx क्या होगा अंदर जाके गुणा होगा, तो यहाँ पे भी गुणा होगा यहाँ पे भी गुणा होगा। तो मैंने इसको दोनों जगहों पे गुणा कर दिया। यहाँ पे भी देखो dx, sorry यहाँ पे dx है, यहाँ पे dx गुणा हो गया और यहाँ पे भी dx गुणा हो गया। तो अब यहाँ पे देखो इसका इंटीग्रेशन करेंगे हम, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो y मिलेगा और इसका इंटीग्रेशन तो देखो x की पावर टू है तो इसका इंटीग्रेशन हम आसानी से कर सकते हैं। तो इनका इंटीग्रेशन करने के बाद आपको ये इक्वेशन मिलेगी। अब आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे प्लस माइनस का सिंबल आ रहा है, तो ये प्लस माइनस को हमें यहाँ से हटाना है। तो ये जो c है इसको आप इस साइड में लेके आओगे तो ये हो जाएगा माइनस में, और आप दोनों तरफ वर्ग कर दो फिर। तो अब यहाँ पे देखो ये जो यहाँ पे ये जो c है इसको मैं इस साइड में लेके आने वाला हूँ और फिर दोनों तरफ रूट वर्ग करने वाला हूँ इसका। तो मैं यहाँ पे देखो c को यहाँ पे लेके आया तो ये माइनस में c हो गया। अब मैं दोनों तरफ वर्ग करूँगा तो ये प्लस माइनस का चिन्ह यहाँ से हट जाएगा, क्योंकि देखो वर्ग करने के बाद माइनस भी प्लस होता है और प्लस भी प्लस होता है, इसलिए प्लस माइनस यहाँ से हट चुका है।
तो ये हो गया हमारे पास इसका व्यापक हल। और भी इसको हम आगे सोल्व कर सकते हैं पावर टू को ओपन करके। तो पावर टू को सोल्व करके हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसकी भी पावर, यहाँ पे इस तरह से हो गया ए माइनस बी की पावर टू, इस तरह से का ये फॉर्मूला बन रहा है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है इस तरह से ए की पावर टू प्लस बी की power two minus two A B. तो हमने इसको यूज में लिया और इसको इस तरह से लिख दिया। इसको ऐसे लिखने के बाद देखो हम इसको यहाँ से एक्स कॉमन ले सकते हैं। तो एक्स कॉमन लूँगा तो मुझे ये इक्वेशन मिलेगी और ये इक्वेशन वापस आपको इस तरह से दिख रही है। तो मैं इसको एक्स माइनस ए की पावर टू लिख सकता हूँ। तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ एक्स माइनस ए की पावर टू और ये एक्स बार पहले से है। तो ये हो गया इसका पूर्ण हल। पूर्ण हल का मतलब क्या है कि इसका पूर्ण पूर्वक हो गया है, ये इसका व्यापक हल हो चुका है। अब व्यापक हल तो हमने ज्ञात कर लिया, इसके बाद हम क्या ज्ञात करेंगे, पी विविक्तिकर। पी विविक्तिकर हम इसका ज्ञात करेंगे। तो पी विविक्तिकर ज्ञात करेंगे तो यानी कि पी आप पी Discriminant ज्ञात करेंगे हम इसका। तो इसको ज्ञात करने का जो मेथड था वो मेथड हमारे पास इस तरह से था कि जो हमारे पास ये है पी की इक्वेशन है, ये ये अवकल समीकरण है। तो अवकल समीकरण का हम क्या करेंगे, आंशिक अवकलन करेंगे पी के सापेक्ष। तो हम पी के सापेक्ष इसका आंशिक अवकलन करेंगे। तो यहाँ पे देखो जो हमारे पास अवकल समीकरण होती है उसको हम क्या बोलते थे, ऐप बोलते। जब हम डेफिनेशन पढ़े थे तब मैंने कहा था कि जो ये ऐप होता है ये क्या होती है, अवकल समीकरण होती है। तो आप इसको इस तरह से ध्यान में रख सकते हो। ये तो इसका मेथड था वो मैंने यहाँ पे लिखा है, लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे, इसका पी के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे। ये जो पर्सन है हमारा, तो इसका आंशिक अवकलन कर दिया मैंने पी के सापेक्ष। तो पी के सापेक्ष आंशिक अवकलन किया तो हमारे देखो, पास देखो पी का मान ये मिल गया। अब मैंने कहा था कि किसी को भी हम काटेंगे नहीं, यानी कि हमने मैंने ये कहा था कि एक्स बाई एक्स आ गया तो इसको काट कर वन नहीं लिखना है, ये गलत हो जाएगा आपका। ये मैंने आपको बताया था, इसका जो मैंने बताया था कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे तब मैंने आपको बताया था। अब देखो यहाँ पे यदि मैं इसको मैं जीरो लिख देता हूँ, इसको मैं जीरो लिखूंगा तो मुझे गलत आंसर मिलेगा। क्यों मिलेगा, इसका रीजन भी अभी आपको समझ में आ जाएगा बाहर। तो यहाँ पे देखो मैं इसको इसी तरह से लिखूंगा, इसको मैं जीरो नहीं करूँगा, मैं इसको ऐसे ही लिखूंगा। तो यहाँ पे देखो ये जो पी का मान आया है, ये पी का मान मुझे यहाँ पे पुट करना है। तो जैसे पी का मान मैं वहाँ पे पुट करूँगा तो मुझे ये इक्वेशन मिलेगी। अब यहाँ पर देखो अगर मैं यहाँ पे डायरेक्ट इसको जीरो कर देता तो ये पूरा फंक्शन जीरो हो जाता, तो मुझे केवल इतना सा मिलता, लेकिन ये तो गलत है, इस तरह से नहीं करेंगे। दूसरा काम हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे देखो यहाँ पे p का मान ये है, इसके अंदर देखो नीचे क्या आ रहा है, x आ रहा है, तो मैं इस पूरी इक्वेशन को x से गुणा करूंगा। तो x से गुणा करने के बाद मुझे ये इक्वेशन मिलेगी। यहाँ पे x से गुणा करेंगे तो x की पावर टू हो जाएगी, इसको अब हम जीरो कर देंगे और यहाँ पे भी x से गुणा किया तो ये हो गया। अब ये जीरो इससे अंदर गुणा होगा तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी। ये देखो यहाँ ऐसा करने से हमारे पास यहाँ पे x आ चुका है, तो ये हो गया हमारे पास इस तरह से इक्वेशन। जो ये इक्वेशन मिली है हमें, ये इसका पी विविक्तिकर। तो हमारे पास देखो पी विविक्तिकर इस तरह हो गया। शॉर्ट में हम डी आई एस से लिखते हैं इसको डैश, तो हम इसको डायरेक्ट पी डैश कहेंगे यहाँ पे शॉर्ट में। तो पी डैश हमें मिल चुका है इस तरह से पी Discriminant, तो हमारे पास ये आ चुका है। अब हम ज्ञात करेंगे सी विविक्तिकर। तो सी विविक्तिकर ज्ञात करने के लिए हम फिर से ऐसा ही मेथड यूज में लेंगे। तो हमारे पास देखो यहाँ पे सी विविक्तिकर हमें यहाँ पे ज्ञात करना है और इसके लिए हमारे पास ये है, जो इसका संपूर्ण हल है, अभी हमने ज्ञात किया था इसका हल, तो हमें इसका व्यापक हल इस तरह से मिला था, इसका जो संपूर्ण हल था वो हमें इस तरह से मिला था। तो ये जो हल होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कैपिटल एफ बोलते हैं। हमने जो डेफिनेशन पढ़ी थी पहले, तो वहाँ पे हमने जो कैपिटल एफ बोला था उसको संपूर्ण हल को बोला था। तो इसका क्या करते हैं, सी के सापेक्ष आंशिक अवकलन करते हैं। सी डैश ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, जो सी वाली इक्वेशन होती है उसका सी के सापेक्ष आंशिक अवकलन करते हैं। तो इसका सी के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे हम। तो जैसे मैं इसका सी के सापेक्ष आंशिक अवकलन करूंगा यहाँ पे, तो मुझे सी का मान ये मिलेगा, सी इक्वल टू वाई। अब सी का मान मैं वापस यहाँ पे रखूंगा इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में सी का मान रखेंगे हमें तो सी विविक्तिकार हमें यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे मैं देखो मैंने यहाँ पे सी का मान रख दिया भाई, तो ये तो हो जाएगा जीरो, तो ये जीरो का है तो मुझे ये मिलेगा यहाँ पे, इसका मान हमें जीरो मिल चुका। तो ये क्या हो गया हमारे पास पी विविक्तिकर। तो मैं इसको इस तरह से नोट कर लेता हूँ कि इसका मान हमें यहाँ पे सी विविक्तिकार इस तरह से मिल चुका है। अब हमने यहाँ पे क्या क्या प्राप्त किया वो सबको हम एक साथ लिख लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे देखो पी विविक्तिकार हमें ये मिला है, ये ये इक्वेशन, सी विविक्तिकार की हमें ये इक्वेशन मिली है। और अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो दोनों में उभयनिष्ठ आता है वो क्या होता है, ई, ई दोनों में उभयनिष्ठ आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे देखो तो हम इसका विचित्र हल लिख सकते हैं। यहाँ पे इसका विचित्र हल होगा इस तरह से, विचित्र हल हो गया x इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे x इक्वल टू जीरो क्यों आया, क्योंकि x इसमें भी आ रहा है और x इसमें भी आ रहा है, तो ये हो गया इसका विचित्र हल। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे थ्री एक्स माइनस ही आ रहा है और यहाँ पे देखो यहाँ पे तो थ्री एक्स आ ही नहीं रहा, इसका मतलब ये दोनों अलग अलग है, तो ये विचित्र हल में नहीं आएंगे। तो अब इसके बाद में क्या है, यहाँ पे देखो ये जो पूरा फंक्शन है वो इसमें नहीं है और इसकी पावर टू है। तो आप यहाँ पे देखो नोट करो, जो p के अंदर है दो बार है लेकिन इसमें नहीं है, वो क्या है, t है। और t का मतलब क्या होता है, स्पर्श बिंदुपथ। इसका मतलब क्या है, थ्री एक्स माइनस ए, ये है स्पर्श बिंदुपथ। तो स्पर्श बिंदुपथ क्या हो गया हमारे पास, थ्री एक्स माइनस ए, ये इसका स्पर्श बिंदुपथ हो गया। अब आप देख सकते हो सी डैश, इसके अंदर है एक्स माइनस ए, ये पद, ये पद यहाँ पे नहीं आ रखा और यहाँ पे दो बार आ रखा। तो आप देख सकते हो ये जो एन है इसमें तो दो बार आ रखा है और इसमें बिल्कुल भी नहीं आ रखा, तो इसका मतलब क्या है, एन है। तो एन क्या होता है, पात बिंदुपथ। तो यहाँ पे देखो ये हो गया एक्स माइनस ए, ये हो गया इसका पात बिंदुपथ। तो हम इस तरह से यहाँ पे इसको चेक करते हैं कि कौन सा स्पर्श बिंदुपथ है, कौन सा पात बिंदुपथ है, कौन सा उभयाग्र बिंदुपथ है और विचित्र हल कौन सा है, हम इस तरह से चेक करते हैं। तो हमने यहाँ पे देखो पी, पी Discriminant ज्ञात करना सीखा है, सी विविक्तिकार ज्ञात करना सीखा है और किस तरह से हम इसका आंसर लिखते हैं ये हमने यहाँ पे सीखा है।
अगर आपको हमारे वीडियो से हेल्प हो रही है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। ऐप हमारा Curiosity Foundation नाम से प्ले स्टोर पे मिल जाएगा या हमारे चैनल पे कितने जो भी वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ।